Hello friends, welcome to my YouTube channel. Exercise 14.3 से क्वेश्चन नंबर टू करेंगे। डिवाइड द गिवन पॉलिनोमियल. ये जो पॉलिनोमियल आपको दे रखा है इसे डिवाइड करना है बाय द गिवन मोनोमियल, और जो मोनोमियल दिया है उससे डिवाइड करना है। मोनोमियल हम बोलते हैं जो सिर्फ अकेली टर्म होती है, और पॉलिनोमियल हम जनरली सबके लिए यूज करते हैं, चाहे उसके अंदर एक टर्म हो, चाहे दो हो, चाहे उससे भी ज्यादा हो। तो यहाँ पे ये जो टर्म आपको पहले दे रखी है इसे डिवाइड करना है आपको थ्री एक्स से। तो सबसे पहले हम इसको न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर की फॉर्म में लिख लेंगे। जिसे डिवाइड करना है उससे हम ऊपर लिखेंगे और जिससे डिवाइड करना है उसे लिख लेंगे नीचे। अब इसको डिवाइड करने का सबसे बेस्ट तरीका यह होता है कि जो आपका न्यूमरेटर में कुछ भी जो कॉमन आ रहा है ना, हाईएस्ट कॉमन जो आ रहा है उसे बाहर निकाल लेंगे। मेरे पास यहाँ पे दो टर्म्स हैं, five x square minus six x. मैं ये देखूंगा कि इन दोनों टर्म्स के अंदर ऐसी कौन सी चीज है जो दोनों के अंदर है। तो मैं देख रहा हूं कि यहां पर एक एक्स है और यहां पे एक्स स्क्वायर है, यानी दो बार एक्स है मल्टीप्लाई में, तो एक्स तो इसके अंदर कॉमन है ही। नंबर अगर पहले देखूं तो नंबर इसमें कुछ भी कॉमन नहीं है, तो सिर्फ एक्स कॉमन है दोनों टर्म्स में, तो ऊपर से मैं एक्स को बाहर निकाल लूंगा। अभी यहां नंबर नंबर तो बच गया है फाइव, और यहां एक्स स्क्वायर थे ना, यानी दो बार एक्स थे और एक मैं बाहर निकाल चुका हूं, तो यहां सिर्फ एक्स बच गया। ये माइनस का माइनस हो गया, सिक्स एज इट इज है, और यहां पे एक ही एक्स था और उसे ही मैंने बाहर निकाल लिया, तो एक्स यहां पे बचा ही नहीं, और इसके नीचे डिवाइड किया जा रहा है इसको थ्री एक्स से। तो अब ऊपर नीचे देख लेते हैं, अगर कोई चीज कट रही है तो उसे काट देंगे। तो मुझे दिख रहा है कि एक्स से एक्स कट गया, बस ये जो है यही आपका आंसर है, फाइव एक्स माइनस सिक्स अपॉन में थ्री। सेकंड पार्ट पे देखते हैं। सेकंड पार्ट के अंदर थ्री टर्म्स हैं, इसे डिवाइड करना है वाई फोर से। तो पहले तो मैं इसे ऊपर लिख लेता हूं, three y eight minus four y की power six plus five y की पावर फोर। मुझे इसे डिवाइड करना है y की पावर फोर से। अब ऊपर ये तीन टर्म्स हैं, तीन टर्म्स के अंदर सबसे पहले मैं देखूंगा नंबर, क्या कोई नंबर कॉमन आ रहा है? यहां थ्री है, यहां फोर है, यहां फाइव है, इनके अंदर कोई भी ऐसा फैक्टर नहीं है जो कॉमन आता हो। नंबर के बाद मैं देखता हूं y को, y यहां पे एट टाइम्स है, यानी एट है इसकी पावर, y सिक्स है और ये y फोर है। तो कम से कम देखूंगा मैं जो सबसे लेस है, सबसे लेस मैं देखता हूं यहां y फोर है, तो y फोर तो यहां है ही, और जिसके पास y सिक्स है उसके पास y फोर भी होगा, जिसके पास y एट है उसके पास y फोर भी होगा, यानी y फोर तो सबके पास है। ऐसा इसके अंदर सबसे छोटा y फोर ही है जो तीनों के पास है, तो यही जो है हमारा कॉमन आ जाएगा y फोर।
अब यहाँ से लिखना शुरू करते हैं। यहाँ नंबर थ्री बच गया और y eight थे, एट में से फोर बाहर आ गए तो फोर ही बच गए। आगे माइनस फोर लिख दिया मैंने। Y सिक्स थे, सिक्स में से जब फोर बाहर आ गए तो यहाँ पे y to बच गए, प्लस फाइव लिख दिया। और यहाँ y four थे और वो सारे के सारे ही बाहर आ गए y four, तो y तो यहाँ बचा ही नहीं, एज it is, और नीचे y four है। अब ऊपर नीचे देख लेता हूं कि क्या कुछ कट रहा है, तो साफ साफ दिख रहा है y four y four पूरा पूरा कट रहा है, ये आपस में कट गया, जो बच गया यही आपका आंसर है, three y four minus four y square plus five, ये आपका आंसर है। चलिए इससे नेक्स्ट पार्ट देखते हैं, थर्ड पार्ट। थर्ड पार्ट के अंदर इसमें तीन टर्म्स हैं और डिवाइड किया जा रहा है इसको मोनोमियल से। थोड़ा ध्यान दे तो एट इसके अंदर बाहर है, तो एट तो ऑलरेडी इनमें से बाहर ही निकला हुआ है। अब हम देखते हैं कि ये जो X Y Z X Y Z X Y Z है, इनमें क्या कॉमन आ सकता है, और उससे भी पहले हम इसको प्रॉपर फॉर्म में लिख लेते हैं, यानी न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर की फॉर्म में लिख लेते हैं। पहले तो मैं इसे कॉपी ही कर लेता हूं। एट ब्रैकेट शुरू x three y square z का स्क्वायर प्लस एक्स स्क्वायर वाई का क्यूब जेड का स्क्वायर प्लस एक्स का स्क्वायर वाई का स्क्वायर जेड का क्यूब, और मुझे इसे डिवाइड करना है four x square y square और जेड स्क्वायर से। ठीक है, अब देखते हैं ऊपर क्या कॉमन आ रहा है। एट को मैं पहले अलग ही लिख लेता हूं। अब यहां से देखता हूं मैं एक्स वाई जेड में से पहले एक्स को ही उठा लेते हैं। देखिए एक्स यहां थ्री है, एक्स यहां टू है और यहां पे एक्स टू है, तो एक्स टू यहां भी है, एक्स टू यहां भी है, और जिसके पास एक्स थ्री है उसके पास तो एक्स टू हो गई, यानी एक्स टू इन तीनों के अंदर है, तो एक्स टू कॉमन आ जाएगा। अब y को देखते हैं, y यहां टू है, y की पावर थ्री है, y की पावर टू है, तो y to इसमें भी है और जिसके पास y three है उसके पास भी y to होगा, और y to तो है ही, यानी y to ऐसा है जो तीनों के अंदर है। अब z को देखते हैं, z स्क्वायर है, z स्क्वायर है और z क्यूब है, यानी z स्क्वायर यानी कि z, हम इसे ऐसे बोलें अगर z दो बार तो सबके पास है, तो z स्क्वायर इसमें तीनों के पास है, तो ये कॉमन आ गया। अब यहां से लिखना शुरू करते हैं जो बचेगा। देखिए x3 थे, x2 बाहर आ गए, तो यहां से एक ही x बच गया। Y2 थे बाहर आ गए यहां से, z2 थे वो बाहर आ गए, तो y और z यहां कुछ नहीं बचा। आगे प्लस का प्लस, अब यहां x2 थे, x2 बाहर आ गए, y3 थे, x2 थे, x2 बाहर आ गए, तो x तो बचा ही नहीं। यहां y3 है और y2 बाहर आ गया, तो एक y बच गया।
यहाँ z square है और z square ही बाहर आ गया तो z तो बचा ही नहीं। आगे बढ़ते हैं, प्लस z square था वो बाहर आ गया, y square था वो बाहर आ गए, z three है यहाँ पे और यहाँ z to है, यानी तीन में से दो बाहर आ गए तो एक z बच गया। बस ये मेरा कॉमन हो गया। अब इसको मुझे लिखना है, डिवाइड करना है four x square y square और z square से। अब देख लेते हैं अगर कुछ कट रहा है तो। देखिए यहाँ पे एट है और यहाँ पे फोर है, तो पहले अगर मैं नंबर को देखता हूँ, नंबर सॉल्व करता हूँ, तो एट को फोर से डिवाइड करके आ जाता है टू, तो नंबर नंबर का पार्ट तो आ गया है टू। अब कुछ कट रहा है और तो देख लेते हैं, एक्स स्क्वायर एक्स स्क्वायर से पूरा कट गया, वाई स्क्वायर वाई स्क्वायर से पूरा कट गया, जेड स्क्वायर जेड स्क्वायर से पूरा कट गया। बस एट को मैंने फोर से डिवाइड करके टू यहां लिख ही दिया है, ये सारे के सारे कट गए, जो आगे ब्रैकेट ये बचा हुआ है इसे आप यहां पे कॉपी कर देंगे, बस यही आपका आंसर हो गया। चलिए थर्ड के पार्ट बढ़ते हैं हम फोर्थ पार्ट पे। तो पहले तो इसे मैं न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर की फॉर्म में लिख लेता हूं, x cube plus two x square plus three x, मुझे इसे डिवाइड करना है टू एक्स से। अब ऊपर ऊपर कॉमन देख लेते हैं। तो पहले मैं देखता हूं नंबर को, सबसे पहले आप भी नंबर पे ही ध्यान दिया करें। देखिए यहां कुछ है ही नहीं, यहां टू है, यहां थ्री है, तो नंबर नंबर में तो ऐसा कुछ भी नहीं है जो कॉमन आ रहा हो। इसके बाद देखते हैं हम यहाँ पे ये जो x है, तो x3 है, x2 है और x1 है, यानी ऐसा कम से कम क्या है जो सबके अंदर है, तो x1 है, क्योंकि यहाँ x1 है ही, जिसके पास x2 है उसमें भी x1 है, जिसके पास x3 है उसमें भी x1 है, तो इसमें जो कॉमन आएगा वो x है। अब ब्रैकेट बना के यहां से जो बच गया है उनको लिखना शुरू करते हैं। देखिए फर्स्ट टर्म में से x3 है, x3 में से एक बाहर आ गया तो यहां पे x2 बच गया, यानी तीन में से एक बाहर आ गया तो दो बच गए। आगे बढ़ते हैं, यहां पे नंबर तो नंबर एज इट इज ही है, और x2 में से एक x बाहर आ गया तो एक x बच गया। आगे बढ़ते हैं, plus three as it is रहेगा, यहां x एक बार है और एक बार ही बाहर आ गया तो x तो बचा ही नहीं यहाँ पे, बस यही आपका कॉमन आके ये रिमेनिंग पार्ट है। नीचे इसको करना है टू एक्स से डिवाइड। अब देख लेते हैं कुछ कट रहा है तो देखिए x से x कट गया, ये कट गया, नंबर नंबर में यहाँ पे कुछ नहीं है तो वन है, तो ये वन अपॉन टू हो गया, ये हो गया नंबर पार्ट। आगे जो बचा है इसे आप कॉपी कर दें, ये बच गया है x square plus two x plus three, यही आपका आंसर है। चलिए फिफ्थ पार्ट देखते हैं। फिफ्थ पार्ट के अंदर सबसे पहले तो कॉपी कर लेते हैं न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर के हिसाब से, तो जिसे डिवाइड करना है ऊपर ऊपर लिखेंगे, ये मैंने ऊपर लिख दिया। और डिवाइड इसे मुझे करना है पी क्यूब और क्यू क्यूब से। अब देखते हैं, ऊपर देखें, नंबर पे पहले ध्यान दें तो नंबर तो इसमें है ही नहीं, ये दोनों टर्म्स है, दोनों में नंबर है ही नहीं। यहाँ है हमारा पी और क्यू, तो पहले पी देख लेते हैं कि कम से कम किसके अंदर है। देखिए पी क्यूब यहाँ भी है और पी सिक्स यहाँ पे है, यानी पी क्यूब तो है यहाँ पे, और जिसके पास पी सिक्स है उसके पास पी क्यूब भी होगा, तो पी क्यूब ऐसा है जो दोनों के अंदर है, तो पी क्यूब मैंने कॉमन ले लिया। इसके बाद क्यू पे ध्यान दे, यहाँ क्यू सिक्स है, यहाँ पे क्यू थ्री है, मान ले यहाँ पे क्यू तीन है और यहाँ पे क्यू सिक्स है, तो तीन तो दोनों में ही है ना, तो जो क्यू क्यूब है, क्यू थ्री है, ये दोनों के अंदर है। अब ब्रैकेट बनाएंगे और फर्स्ट टर्म में से देखेंगे क्या बचा है। यहाँ पी थ्री है, पी थ्री मैंने बाहर ले लिया तो पी तो बचा ही नहीं। यहाँ पे क्यू सिक्स है, जिनमें से थ्री मैंने बाहर ले लिए तो क्यू बच गए हैं यहाँ पे थ्री। आगे बढ़ते हैं, माइनस, इसमें पहले पी देख लेते हैं, पी सिक्स है यहाँ पे, जिसमें से पी थ्री बाहर ले लिए गए हैं, तो यहाँ पे पी थ्री बच गया। यहाँ पे क्यू थ्री है और क्यू थ्री बाहर ले लिए गए हैं, तो क्यू तो बचा ही नहीं, तो बस। और नीचे देख लें, अब नीचे इसको डिवाइड किया जा रहा है पी क्यू, पी क्यूब और क्यू क्यूब से। अब देखते कुछ कट रहा है तो पी थ्री और क्यू थ्री पूरा पूरा कट गया, क्यू थ्री और क्यू थ्री पूरा पूरा कट गया, बस जो बच गया यही आपका आंसर है। तो ये बच गया है Q three minus P three, ये आपका आंसर। तो क्वेश्चन खत्म। इस वीडियो में बस इतना ही। नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।